दोस्तो यहां पे कमाल की वीडियो आप लोगों के लिए लेके आ गया हूँ और दोस्तो इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं ओपो चार्जिंग टेकनॉलजी के बारे में और दोस्तो यहां पे आपको ओपो ने सोकेस करके दिखाया है 125 वाट का चार्जर हेलो फ्रेंड स्वागत है हमारे इस नई यूट्यूब चैनल को नदीम टेक पे दोस्तो इस वीडियो में आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेट्स बिगेइन दोस्तो यहाँ पे ओपो ने अभी सोकेस किया है 125 वाट का चार्जर और दोस्तो ओपो ने कमाल का काम किया है अपने इसी चार्डिंग टेकनलोजी में दोस्तों यहाँ पे हम बताना चाहेंगे कि अगर कुछ महीने पहले हम back होते हैं या कुछ साल पहले back होते हैं तो यहाँ पे आपको OPPO के तरफ से आपको Wook टेकनोलजी देखने को मिली थी और दोस्तों यहाँ पे कमाल की टेकनोलजी आपको देखने को मिली थी OPPO के तरफ स तो दोस्तों यहाँ पे OPPO ने लगातार अपने charging technology पे काम किया है और बहुत ही अच्छी तरीके से आपको एक charging technology देखने को मिली है साथ में जो दोस्तों इसकी वाट है वो भी बहुत जादा होती है और दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे precautions इसमें include किये जाते हैं जो की आपको adapter में देखने को मिलते हैं दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ है कि अभी क्या किया है ओपो ने अपने technology में जो adapter थे वो बहुत ही छोटे कर दी हैं पिछले adapter के मुकाबले दोस्तों यहाँ पे watt को भी बढ़ा दिया गया है लेकिन जो charging आपको technology मिलती है वो भी advance मिलती है वो भी उसकी precautions जो होती है वो भी आपको ज्यादा तर देखने को मिलेंगी और ज्यादा तर safety measures को इसमें include किया गया है साथ में दोस्तों अगर बात करें इसके charging technology के बारे में तो कैसे यह charge करता है basically इसको focus किया जाता है 4000 mh की battery पे और दोस्तों यहाँ पे voltage open loop constant current charging के हिसाब से आपको यह charging देखने को मिलता है दोस्तों इसकी technology कुछ different है और दोस्तों यहाँ पे battery जो होती है वो parallelly divide हो जाती है 2000 औ test 125 watt का charging जो की कमाल की speed आपको देने वाली है charging के मामले में दोस्तों यहाँ पे बात करें OPPO के और भी technology के बारे में तो दोस्तों यहाँ पे OPPO का आपको देखने को मिलेगा 65 watt का air wook charging technology जो की आपको wirelessly charge करने को देखने को मिलने वाला है साथ में दोस्तों 125 watt का charger आपको और दोस्तों यही टेकनोलजी आपको देखने को मिलेगी Realme के तरफ से और Realme भी इंट्रोड्यूस कर रहा है Realme Dart Charge 125W का आपको चार्जर देखने को मिलेगा और दोस्तों यहाँ पे आपको 4000 mh की बैटरी को कंसीडर किया गया है 4000 mh की बैटरी को 13 मिनट में फुल चार्ज कर देगी और दोस्तों यहाँ पे ओपो के तरफ से 110W का भी आपको एडप्टर देखने को मिलेगा जो की एक मिनी एडप्टर होगा और फ्लैस चार्ज के टेकनोलजी के साथ में आपको मिलेगा साथ में 50W का भी आपको एक मिनी एडप्टर फ्लैस चार्ज देखने को मिलेगा जो की ओपो के तरफ से आपको देखने को मिलेगा इसे इंडरस्ट्री में और देखते हैं दोस्तों कब लॉंच करता है ओपो कोई फोन दोस्तों यहां पे कब फोन लॉंच होता है और कौन सा फोन आपको यह सपोर्ट करने को देखने को मिलता है लेकिन दोस्तों यहां पे ओपो के Find X2 Lamborghini Edition में आपको देखने को मिल सकता है यह 125W का चार्जर साथ में दोस्तों यहां पे ओपो का Reno4 लॉंच होने वाला है और दोस्तों इसमें देखते हैं कितने वाट का चार्जिंग टेकनोलजी आपको देखने को मिलता है ओपो के तरफ से दोस्तों यही ते कुछ information जो की चार्जिंग टेकनोलजी के बारे में आपको बतानी बहुत जरूरी थी और ओपो के तरफ से काफी कमाल सांदार और लाजवाब चार्जिंग टेकनोलजी देखने को मिलती है जो अपने बैटरी को बहुत ही जल्दी रिचार्ज कर देती है दोस्तों यहां पे comment करके आप बताइए कि आपको कौन सी टेकनोलजी पसंद है डार्ट चार्ज, वाब चार्ज या फिर आप वूक चार्ज का इस्तेमाल करते है साथ में वीवो का flash चार्ज भी आता है और दोस्तों यहां पे कौन सा charging टेकनोलजी आप इस्तेमाल करते हैं अपने mobile phone में दोस्तों बस आज के लिए इतना ही पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यमाद उमीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें कोई भी सवाल यह सुझाओ आपकी मन में हो जाहिंद